हेलो होम कुक्स, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, I hope आप लोगों ने अब तक मेरा mango संदेश ट्राई कर लिया होगा। तो आज मैं वापस आई हूँ एक summer स्पेशल रेसिपी के साथ विथ mango. ये है हम सबका फेवरेट mango falooda. तो चलिए फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है सबसे पहले एक कप कटा हुआ mango, डेढ़ चम्मच Chia Seeds जिसे मैंने पाँच चम्मच पानी में सोक करके रखा था। जैसा कि आप देख सकते हैं Chia Seeds फूल के तीन टाइम हो गई हैं और इनकी जेली जैसी कंसिस्टेंसी हो गई है। फ्रेंड्स, Chia Seeds बहुत हेल्दी होती हैं और ये वेट लॉस में हेल्प करती हैं। अगर आपके पास Chia Seeds नहीं है तो आप सब्जा सीड्स भी यूज़ कर सकते हैं। फिर लेंगे falooda बनाने के लिए टू टेबल स्पून vermicelli या सेवैयाँ, या अगर आपको लॉन्ग नूडल्स मिलती हैं तो वो भी ले सकते हैं। वन फोर्थ कप अनार के दाने, थोड़े से चॉप किए हुए dry fruits for garnishing, half cup chilled milk, हमें यहाँ पे full cream milk use करना है, one tablespoon rose syrup and one fourth cup of powdered sugar. अब सबसे पहले falooda बनाने के लिए सेवैयाँ बॉईल कर लेते हैं। उसके लिए एक हैवी बॉटम पैन में हमने डाला है अराउंड हाफ कप पानी और उसे हम मीडियम फ्लेम पे बॉईल करेंगे जब तक सेवैयाँ सॉफ्ट हो जाएं, टेंडर ना हो जाएं। जब तक सेवैयाँ कुक हो रही हैं हम लोग mango प्यूरी बनाते हैं। उसके लिए कटे हुए mango में से हाफ कप मैंगोज़ को हम एक मिक्सिंग जार में डालेंगे और टू टीस्पून Sugar डाल के एक स्मूथ प्यूरी बना लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपके mango खट्टे हैं तो आप Sugar की क्वांटिटी एडजस्ट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू your test. अब ये mango प्यूरी और सेवैयाँ और बाकी सभी Ingredients को हम फ्रिज में रखेंगे कम से कम दो घंटे के लिए ताकि ये सब चिल्ड हो जाएं। फ्रेंड्स, दो घंटे बाद सारे Chilled Ingredients रेडी हैं। अब हम इन्हें असेंबल करते हैं। सबसे पहले एक टॉल ग्लास में हम नीचे के हिस्से में लगाएंगे रोज़ वाटर या रूह अफ़ज़ा की एक लेयर, उसे अच्छे से इवनली स्प्रेड कर देंगे। फिर इसमें दो चम्मच Chia Seeds की लेयर लगाएंगे। सारे Chia Seeds नहीं यूज़ करने हैं, इसे एंड में भी ऊपर गार्निश के लिए यूज़ करेंगे। फ्रेंड्स, मैंने बीच की तरफ Chia Seeds कम यूज़ किए हैं और साइड में ज़्यादा यूज़ किए हैं ताकि लेयरिंग अच्छे से दिखे। इसके ऊपर हम mango की लेयर लगाएंगे। Mango को अच्छे से इवनली स्प्रेड कर देंगे। Mango के ऊपर सेवैयों की लेयर लगाएंगे या हमारा falooda जो भी आपके पास अवेलेबल है। ये देखिए, अच्छे से स्प्रेड करना है। इसके ऊपर Mango Pulp डालेंगे। फ्रेंड्स, ये सभी चीज़ें एकदम चिल्ड हैं और थिक हैं, इसलिए ये एक दूसरे की लेयर्स को स्पॉइल नहीं करेंगी। फ्रेंड्स, अब सबसे ऊपर डालेंगे ठंडा दूध। इस मिल्क में दो चम्मच चीनी मिला लेते हैं। ये सारा मिल्क यूज़ नहीं होगा फ्रेंड्स, थोड़ा ही यूज़ होगा। इसे बहुत धीरे से ध्यान से डालना है ताकि मिल्क बाकी लेयर्स को काटता हुआ नीचे ना जाए। अब इसके ऊपर हम Chilled vanilla icecream डाल देंगे एक स्कूप। गार्निश करने के लिए थोड़े अनार के दाने, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स, थोड़ा सा Rose syrup और Chia Seeds. और ये देखिए, रेडी हो गया हमारा मज़ेदार mango falooda.
Friends, I am sure ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। जल्दी से ये रेसिपी ट्राई कीजिए और मुझे बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर आप कोई और रेसिपी देखना चाहते हैं तो वो भी नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। Friends, don't forget to like, share and subscribe my page. Thank you so much for your watching friends. मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।